Tech news number five CES चल रहा है, आपको पता है, और आज लास्ट डे है CES का, और बहुत सारी नई नई चीज़ें, बहुत सारे मोबाइल फ़ोन्स अलग अलग तरह के, लैपटॉप्स, इवन की कार्स तक लॉन्च हो गई हैं। तो डिस्कस करते हैं सबके बारे में, पर उससे पहले इंडिया की न्यूज़ पे आ जाते हैं, जो कि फ्लिपकार्ट की एक सेल चल रही है जिसका नाम है बिग बचत धमाल सेल। पता नहीं किस ओकेजन पे ये सेल आई है, सेवन टू नाइन से सेल चल रही है, और इसमें हमको iPhone 12 और 12 mini पे बहुत मैसिव डिस्काउंट मिल रहा है। मतलब क्लोज टू आप कह सकते हो कि जो बिग बिलियन पे प्राइस आया था उसके जैसा प्राइस ही आपको दोबारा मिल रहा है यहाँ पे, जहाँ पे iPhone 12 का प्राइस है फिफ्टी फोर थाउजेंड और 12 mini का प्राइस यहाँ पे मिल रहा है आपको forty one thousand. Sixty four G B variant का प्राइस है। अगर आप लेना चाहते हो एक आईफोन तो अभी ले सकते हो, काफ़ी अच्छी डील है। फिर जो सेकेंड न्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग व्हाट्सएप ने ना 17 lacs indian accounts को बैन कर दिया है। जो भी अकाउंट स्पैमिंग कर रहे थे या फिर बल्क मैसेजिंग वगैरह करते हैं उनको बैन कर दिया व्हाट्सएप ने। बहुत बड़ा नंबर है वैसे 17 lacs 1.7 मिलियन अकाउंट्स को बैन करना काफ़ी बड़ी बात है, और मेरे हिसाब से होना भी चाहिए यार, क्योंकि ना बहुत सारी कंपनीज जैसे आजियो वगैरह का मैंने नोटिस किया कि मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा है अपनी डील्स वगैरह बताने के लिए। एसएमएस तक ठीक है, आप टेक्स्ट मैसेज कर दो, बट व्हाट्सएप पे क्यों मैसेज कर रहे हो यार? इतना टाइम किसके पास है कि अपने पहले ग्रुप के मैसेजेस नहीं खत्म होता है और अब आप ऊपर से अपनी डील्स बताने में लग गए हमको व्हाट्सएप पे। तो मेरे हिसाब से बैन होना अच्छी बात ही है ये। उसके बाद iPhone 14 के जो लीक्स वगैरह आए हैं उसके हिसाब से iPhone 14 में नॉच तो खत्म हो जाएगी, बट यहाँ पे हमको एक पंच होल कैमरा देखने को मिल सकता है जो कि एक पिल शेप्ड होगा। जो सारे फेस आईडी सेंसर्स वगैरह होंगे ना उसके अंदर वो सारे डिस्प्ले के नीचे होंगे। जो कैमराज है वो इसलिए अंडर डिस्प्ले नहीं होंगे क्योंकि जो भी अंडर डिस्प्ले कैमराज वाले फोन्स हैं उनकी फोटोज वगैरह क्लियर नहीं आ रही है, अभी इतना अच्छा टेक नहीं बना, इसीलिए फेस आईडी सेंसर को वो स्क्रीन के नीचे डाल सकते हैं क्योंकि उसके लिए ज़्यादा क्लियर फोटो होने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसके बाद एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, लावा जो कि एक इंडियन मोबाइल कंपनी है, उन्होंने कहा है कि अगर आप रियलमी का एट एस यूज़ कर रहे हो तो वो आप हमको दे दो और हम आपको उसके बदले अग्नि 5G देंगे, उनका खुद का फ़ोन है, और ये वो फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं, मतलब दूसरी कंपनी के फ़ोन ले रहे हैं और अपने खुद के फ़ोन दे रहे हैं कस्टमर्स को। तो देख लो आजकल क्या कर रही हैं कंपनीज। ये स्कीम वैसे खत्म हो चुकी है, चार जनवरी तक ही थी। इसके उसके बाद वन प्लस के ऊपर आते हैं तो oneplus nine R T और Budz Z two जो इनके नए आने वाले हैं वो इन्होंने ऑफिशियली टीज कर दी है अपने सारे सोशल मीडिया हैंडल्स के ऊपर। चौदह जनवरी को शाम को पाँच बजे इनका लॉन्च इवेंट है और जो प्राइस होगा oneplus nine R T का वो चालीस से पैंतालीस के बीच में होगा, forty two forty five thousand के बीच में। जो Budz Z two है उनका प्राइस होगा मोस्ट प्रोबेबली पाँच हज़ार रुपये। और अगर आप चाहते हो कि मैं इनके ऊपर वीडियो बनाऊँ तो मुझे बता देना नीचे कमेंट करके, मैं ऑर्डर कर दूंगा जैसे ही लॉन्च होते हैं और उसके ऊपर वीडियो बना देंगे हम Budz Z two के ऊपर। और oneplus nine R T है उसका जो रिफ्रेश रेट होगा वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ और स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर होगा। फिर पबजी का जो न्यू स्टेट वाला वर्जन है 2022 के मिड में उसमें एक नया मैप आ जाएगा जो एक हाइब्रिड टाइप मैप होगा जिसके अंदर हिल्स, डेजर्ट, सिटी और जंगल वगैरह सब कुछ मिक्स सा होगा। बट अभी इस मैप के आने में टाइम है, तो फिर अगली न्यूज़ पे आते हैं जो कि है blackberry की तरफ से blackberry के फ़ोन्स ऑफिशियली बंद हो गए हैं चलने। अगर आपके पास कोई भी फ़ोन है जिसके अंदर blackberry ओएस चल रहा है तो वो अब काम करना बंद कर जाएगा। अगर एंड्रॉयड ओएस चल रहा है किसी blackberry फ़ोन में तो वो काम करेगा। मतलब कितने सही फ़ोन्स होते थे, उसमें ट्रैक बॉल होती थी blackberry के फ़ोन्स में, मुझे याद है अभी भी।
तो अगर आपने यूज़ किया हो इस blackberry का फ़ोन या फिर नहीं, मुझे नीचे कमेंट करके बताना। इसका रीज़न क्या है, मैंने इसके ऊपर आज ही रील डाली है इंस्टाग्राम पर। वैसे आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे तो कर लो, क्योंकि मैं यहाँ पे इस तरह की tech news वाली रील्स वगैरह डालता रहता हूँ और बहुत सारे हैक्स वगैरह भी डालता हूँ, तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो ऐसी लेटेस्ट चीज़ों के लिए। अब अगली न्यूज़ पे आते हैं जो कि है Starlink की तरफ से। Starlink एक इंटरनेट प्रोवाइडर है जो कि इलॉन मस्क ने लॉन्च करना है india में अभी। उसके लिए उन्होंने pre orders वगैरह पहले ही लेने शुरू कर दिए थे, जबकि उनको परमिशन नहीं मिली थी इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। बट अब उन्होंने उन सारे प्री ऑर्डर्स को रिफंड कर दिया जिन्होंने पहले पैसे दे के उसको पहले बुक कर लिया था, उनको वापस कर दिए पैसे, क्योंकि गवर्नमेंट से परमिशन मिली नहीं और वो पहले ही उसको बेच रहे थे। फिर अगली न्यूज़ आती है Apple की तरफ से। तो भाई फाइनली Apple ने 3 ट्रिलियन की मार्केट वैल्यू को हिट कर दिया है। वैसे 2018 के मिड में इन्होंने 1 ट्रिलियन को हिट किया था और अब देख लो 3 साल में इन्होंने 3 ट्रिलियन को हिट कर दिया। तो Apple तो भाई बहुत ऊपर लेवल पे पहुंच चुका है अब। इसके बाद OnePlus ने अपने oneplus 10 Pro की पिक्चर्स को ऑफिशियली रिवील कर दिया है। अब कंपनीज क्या करती है कि उनके लीक्स वगैरह बाहर से होते हैं, वो खुद ही अपने लीक्स कर देती हैं, जिससे कि लॉन्च से पहले ही लोगों के बीच में फ़ोन्स की हाइप क्रिएट हो जाती है और लॉन्च होते ही लोग उसे खरीद लेते हैं फ़ोन को। तो अच्छी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है कंपनीज की। वैसे इसके अंदर दो कलर्स आएंगे, एक तो वॉल्केनिक ब्लैक और एक होगा फॉरेस्ट एमरल्ड, ग्रीन सा कलर होगा ये। और इसके अंदर लेटेस्ट Snapdragon 8 Gen 1 processor आएगा। बट ये तो चलो OnePlus 10 Pro की बात हो गई। जो नॉन प्रो वाला मॉडल होगा OnePlus 10 का, उसके अंदर स्नैपड्रैगन प्रोसेसर नहीं आ रहा, उसके अंदर आ रहा है MediaTek का डायमेंसिटी 9000। मतलब पहली बार ऐसा हो रहा है कि नॉन प्रो वाले में अलग प्रोसेसर है, पर जो प्रो है उसके अंदर प्रोसेसर ही अलग है। फिर इसके बाद samsung की तरफ से न्यूज़ आती है। इन्होंने CES के अंदर बहुत अलग अलग तरह के फोल्डेबल्स और स्लाइडेबल्स को शोकेस कर दिया है। कोई अंदर को फोल्ड होगा, कोई बाहर को फोल्ड होगा। एक का नाम है flex s, एक का नाम है flex g। फिर एक flex note आता है जो कि एक फोल्डेबल लैपटॉप होगा। तो डिस्प्ले के मामले में samsung को कोई बीट नहीं कर सकता, क्योंकि अभी भी ये जो Z Flip और Z Fold आ रहे हैं samsung के, इनका सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर है फोल्डेबल्स के वर्ल्ड में। और इस साल अब नई चीज़ें भी लेके आ गया samsung। फिर इसके बाद आते हैं हम india की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी पे। इन्होंने कहा है कि india में क्रिप्टो बैन करना बहुत मुश्किल है because it's very difficult to implement that. और फिर वो कहते हैं कि इसको आप क्रिप्टो करेंसी ना बुलाओ, इसको बुलाओ आप क्रिप्टो टोकन्स, क्योंकि india में कभी भी करेंसी की तरह नहीं यूज हो सकती क्रिप्टो। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्रिप्टो में सिर्फ इन्वेस्ट ही कर पाओगे। फिर अगली न्यूज़ आ रही है कि Xiaomi India को एक नोटिस मिला है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से कि उन्होंने कस्टम ड्यूटीज़ वगैरह जो फ़ोन के ऊपर लगती हैं और कुछ टैक्सेस वगैरह उन्होंने सही से पे नहीं किया, कागज़ों में कुछ और दिखा दिया, पे कुछ और किया, और उसकी जो टोटल अमाउंट निकल के आई है वो है 653 करोड़। तो ये अब उनको देने पड़ेंगे। फिर पिक्सल के फोल्डेबल फ़ोन्स हमको लग रहा था पता नहीं आते हैं या फिर रूमर्स ही हैं, बट एक लीक निकल के आया जिसके हिसाब से जो pixel foldable phone है उसका कोड नेम होगा पिपिट। बहुत अजीब सा नाम है, पिपिट कैसा नाम हुआ वैसे। इसके अंदर टेंसर चिप होगी इनकी खुद की और बारह जी बी रैम होगी। फिर इंटेल ने CES के अंदर ही अपने नए ट्वेल्थ जेन के core i9 processor launch कर दिए हैं और इसके साथ साथ और भी कंपनीज जैसे Asus, HP, Dell, इन सब कंपनीज ने अपने बहुत सारे वैरायटी ऑफ लैपटॉप्स लॉन्च कर दिए। इसमें gaming laptops, Chromebooks, ultrabooks, बहुत सारे नए नए तरह के लैपटॉप्स आ रहे हैं इस साल। तो अगर आप एक लैपटॉप लेने का सोच रहे हो तो ये एक बहुत अच्छा साल होने वाला है लैपटॉप्स के लिए।
अच्छा फिर galaxy S twenty one F E जो उनका फ़ैन एडिशन होता है वो यूएस में लॉन्च हो गया और इंडिया में भी जल्दी आने वाला है। और आप नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ दे के उसको प्री रिजर्व कर सकते हो और साथ में आपको एक फ्री गैलेक्सी टैग मिल जाएगा जो कि उनका एयर टैग जैसे ही है, खुद का उनका टैग है सैमसंग का, वो मिल जाएगा आपको। साथ में फ़ोन काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि इसके अंदर एक तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, ट्रिपल एट प्रोसेसर होगा, वैसे इंडिया में तो एक्जीनोस ट्वेंटी वन हंड्रेड आएगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी होगी, बट उसके अंदर प्लास्टिक की बैक होगी, तो अगर आपको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो काफ़ी अच्छा फ़ोन होने वाला है क्योंकि यूएस में इसका प्राइस है सिक्स नाइन्टी नाइन डॉलर्स और इंडिया में इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड। तो उस प्राइस में सैमसंग का एक काफ़ी फ्लैगशिप टाइप फोन मिल रहा है आपको। तो बस यही थी आज की tech news, अच्छी लगी तो लाइक कर देना और आपके कोई सजेशंस हो तो नीचे कमेंट करके बता दो मुझे, और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में।